डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको एट्थ क्लास एनसीईआरटी मैथ्स में से एक्सरसाइज 2.6 को कंप्लीट करवाऊंगा। सेकंड चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है ये, जो हमारा चैप्टर है linear equation in one variable. तो उसी में आगे ये हमारे पास क्वेश्चंस आए हुए हैं। फर्स्ट जैसे यहाँ पे गिवन है, तो यहाँ पे आपको क्या गिवन है, देखो eight x minus three divide by three x. अब ये जो थ्री एक्स है ये ऊपर वाले दोनों के नीचे है, तो इसका मतलब ऊपर वाली स्टेटमेंट जो है उसके नीचे थ्री एक्स है, तो ये एक सिंगल स्टेटमेंट की तरह कंसीडर किया जाएगा और इक्वल में है टू, तो यहां पे हम वन लगा के इनकी करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। अगर यहां पे ये स्टेटमेंट इस तरह से होती eight x minus three by three x या फिर थ्री एक्स इसके नीचे होता और इक्वल टू टू होता, तब क्रॉस मल्टीप्लाई संभव नहीं है। ठीक है, ये फर्क आपको ध्यान रखना है। अगर एक सिंगल स्टेटमेंट हो, ठीक है, पूरी स्टेटमेंट के नीचे थ्री एक्स था, ठीक है, तब क्रॉस मल्टीप्लाई हम कर सकते हैं। इस तरह के केस में क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं की जाती है। पहली कंडीशन तो ये है। अब आपको ध्यान देना है यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई हम इधर कर सकते हैं और इसके नीचे, इसको बोलते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई। तो अब एट एक्स माइनस थ्री की अगर मल्टीप्लाई करते हैं वन से तो सेम आएगा। वन से किसी भी नंबर की मल्टीप्लाई करो तो सेम आता है, eight x minus three is equal to. अब टू की मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स से, टू थ्री जा सिक्स एक्स। ठीक है, अब हमें क्या करना है, एक्स वाली स्टेटमेंट को करना है एक साइड, लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे हम, और जो विदाउट एक्स है उनको हम राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे। तो यहां पे एट एक्स है, ठीक है, इस तरफ सिक्स एक्स है और प्लस में और कुछ भी नहीं है इसके साथ एक्स्ट्रा। ठीक है, तो सिक्स एक्स को हम लेके आएंगे इस तरफ, माइनस में आएगा सिक्स एक्स। अब एक बात और नोट रखना, अभी तो यहां से माइनस थ्री इधर जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा, लेकिन अगर यहां पे इस तरफ कुछ भी ना बचे तो यहां पे जीरो होता है, ये आपके ने ध्यान रखना है। ठीक है, अब यहां से माइनस थ्री हम दूसरी तरफ राइट हैंड साइड में शिफ्ट करते हैं तो प्लस थ्री हो जाएगा। अब eight x minus six x कितना आ जाएगा, two x is equal to three, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू। ठीक है, तो ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड में आप देखें, सेकंड में है सेम वे में इसके नीचे ये पूरी स्टेटमेंट है, तो हम अब इस केस में करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। ठीक है, तो पहले हम करते हैं नाइन की वन से, नाइन एक्स की वन से करेंगे तो सेम आएगा nine x is equal to. अब फिफ्टीन के मल्टीप्लाई इन दोनों से करनी है, तो हम यहाँ लिखेंगे फिफ्टीन मल्टीप्लाई ब्रैकेट लगा के करनी है सेवन माइनस सिक्स एक्स। ठीक है, ब्रैकेट लगा के ही दो के साथ मल्टीप्लाई किया जाता है, तो ये आएगा nine x is equal to fifteen seven जा one zero five minus fifteen six जा नाइनटी एक्स। ठीक है, तो ये आ गया। अब आप देखें नाइनटी एक्स जो है इस तरफ है राइट हैंड साइड में, इसको लेफ्ट हैंड साइड में हम लेके आएंगे तो ये माइनस वाली स्टेटमेंट इधर आके plus nine x plus ninety x is equal to one zero five. ठीक है, अब इनको प्लस कर दो तो ये हो जाएगा ninety nine x is equal to one zero five. अब जो नाइनटी नाइन मल्टीप्लाई में है इसको शिफ्ट करेंगे तो डिवाइड में, तो x is equal to one zero five divide by ninety nine. Three की टेबल में ये कैंसिल हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नाइन।
थ्री थ्री जा नाइन, वन बचेगा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो आंसर आ गया x is equal to thirty five by thirty three, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। थर्ड क्वेश्चन हम देखते हैं। थर्ड में भी सेम वे में पूरे के नीचे ये स्टेटमेंट है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई हम करवाएँगे। Z की नाइन के साथ करेंगे तो ये आ जाएगा nine z is equal to four की मल्टीप्लाई अब इस तरफ होगी z और फिफ्टीन से, तो यहां लिखेंगे हम four multiply z plus fifteen, ठीक है। बात समझ आ रही है। क्रॉस मल्टीप्लाई यहां पे की है हमने, अब नाइन जेड तो रहेगा सेम, तो यहां पे आप लोग क्या करेंगे, फोर की मल्टीप्लाई पहले z से, तो फोर जेड प्लस फोर की फिफ्टीन से फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी। अब आपको क्या करना है, z वाली स्टेटमेंट को एक तरफ करना है, तो लेफ्ट हैंड साइड में पहले से है नाइन जेड प्लस का फोर जेड, इस तरफ हम शिफ्ट करेंगे तो minus four z is equal to sixty. Nine z में से फोर जेड को माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा, five z is equal to sixty, तो जेड इज इक्वल टू आ जाएगा sixty divide by five, cancel करेंगे तो ट्वेल्व, ठीक है, तो जेड की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, ठीक है। तो ये थे आपके फर्स्ट थ्री सम। नेक्स्ट करते हैं, अगर आप देखें तो three y plus four divide by two minus six y, तो देखो ये जो डिवीजन है इनके बिल्कुल नीचे, तो ये पूरी एक सिंगल स्टेटमेंट है, कोई भी इनमें अलग से नहीं लिखा हुआ है, और यहाँ पे भी एक सिंगल स्टेटमेंट है, दोनों डिवाइड में। तो हमारा फर्स्ट काम होगा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन का, ठीक है। तो हम करते हैं इसकी मल्टीप्लाई फाइव के साथ, तो फाइव के साथ दोनों की करनी है तो हम लिखेंगे five multiply three y plus four, ठीक है। ऐसे ही सेम वे में माइनस टू की मल्टीप्लाई इस तरफ करेंगे तो minus two multiply bracket two minus six y, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं मल्टीप्लीकेशन को, फाइव थ्री जा fifteen y plus five four जा twenty is equal to minus two की मल्टीप्लाई जब यहां करेंगे तो साइन चेंज होगा, माइनस टू टू जा फोर, तो माइनस ये इसके आगे कुछ नहीं है तो माइनस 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 प्लस, ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस हो जाते हैं, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व वाई। अब आपको क्या करना है, वाई वाली स्टेटमेंट को एक तरफ लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे, फिफ्टीन वाई प्लस का twelve y left hand side में आएगा तो minus twelve y is equal to, यहां से ट्वेल्व वाई जा चुका है तो बचेगा माइनस फोर प्लस ट्वेंटी है, इस तरफ लेके आते हैं माइनस ट्वेंटी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, fifteen minus twelve three y is equal to, दोनों माइनस के हैं तो माइनस का ट्वेंटी फोर। अब थ्री वाई था तो वाई के साथ थ्री मल्टीप्लाई में इस तरफ शिफ्ट करेंगे राइट हैंड साइड में तो डिवाइड में माइनस ट्वेंटी फोर पहले से है, डिवाइड में आ जाएगा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, तो y is equal to आ जाएगा माइनस एट, ठीक है। इस तरह से करना है। फिफ्थ क्वेश्चन में भी सेम इसी तरह से आप करेंगे तो ये आ जाएगा मल्टीप्लाई करने पे, इधर मल्टीप्लाई होगा थ्री के साथ, तो three multiply seven y plus four is equal to minus four की मल्टीप्लाई इस तरफ करेंगे तो ये कितना आ जाएगा minus four multiply y plus two, ठीक है, इस तरह से अब हम कर देते हैं मल्टीप्लाई, सेवन थ्री जा twenty one y plus three four जा twelve is equal to minus four की वाई से करेंगे माइनस फोर वाई, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है तो साइन माइनस का आएगा, मल्टीप्लाई करते हैं अलग अलग हो तो माइनस आता है, फोर टू जा एट, ठीक है, साइन चेंज कर देने हैं। अब ट्वेंटी वन वाई यहाँ पर है, माइनस फोर वाई है राइट हैंड साइड में, इसको हम इधर शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस, तो यहाँ पे आ जाएगा plus four y is equal to, यहां से फोर वाई माइनस का जो जा चुका है लेफ्ट में, तो राइट में क्या बचा, सिर्फ माइनस एट, और इधर जो हमने नहीं लिखा अब तक वो है प्लस ट्वेल्व, इसको राइट में शिफ्ट करेंगे तो ये जाएगा माइनस ट्वेल्व, ठीक है, इस तरह से। अब आप इनको प्लस कर दीजिए, ट्वेंटी वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, y is equal to दोनों माइनस के हैं तो माइनस ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है, तो अगर माइनस के हो तो सेम है, तो दोनों माइनस के ट्वेंटी हो गए टोटल, तो y is equal to कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी पहले से इधर है, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में, तो फाइव की टेबल फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो y की वैल्यू आपको मिलेगी माइनस फोर बाई फाइव, ठीक है। तो ये था आपका फिफ्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन में देखते हैं the age of Hari and Harry. दो स्टूडेंट हैं यहाँ पे, हरी और हैरी, तो इनकी एज क्या है, are in the ratio five is to seven, मतलब दो स्टूडेंट्स हरी और हरी हैरी, इनकी एज की जो रेशियो है वो हमें गिवन है फाइव इज टू सेवन। तो आपको एक चीज नोट रखनी है जो मैं बताऊंगा कि फर्स्ट वाली जो रेशो होगी, इस तरह के क्वेश्चन में दो रेशो हैं, फर्स्ट वाली जो रेशो होगी उसको हमें एज को लेट करने के लिए यूज कर लेना है, ठीक है। जैसे फाइव और साथ में एक्स लगा के लेट करना है आपने, फाइव एक्स सेवन एक्स, ठीक है। अभी बताता हूं कैसे होगा। फोर इयर्स फ्रॉम नाउ, इसका मतलब होता है फ्रॉम नाउ का मतलब आज से चार साल बाद, ठीक है। आज से चार साल बाद क्या होगा, the ratio of their ages will be three is to four, उनकी एज की रेशो थ्री इज टू फोर हो जाती है। Find their present age, find their present age, तो हमें उनकी प्रेजेंट एज को निकालना है। तो फर्स्ट हमारा काम क्या होगा, लेट, सॉल्यूशन क्या होगा इसका, लेट द एज या फिर present age of first person है हरी, ठीक है, तो इसकी age first ratio five x, ठीक है, ईयर्स। उसके बाद second ratio, let the age of Harry, Harry की एज आप लेंगे सेवन एक्स, ठीक है। अब ये एज लेट करने के बाद जो कंडीशन है वो है फोर इयर्स फ्रॉम नाउ, चार साल बाद। यहां लिखेंगे after four years, आफ्टर फोर इयर्स क्या होता है, इसकी एज और इसकी एज, इनकी एज को चार साल बाद अगर हम देखें तो इसमें प्लस फोर हो जाएगा, इसमें भी प्लस फोर हो जाएगा। और जो सेकंड रेशो होती है उसके लिए हमें इनको डिवाइड करना है। कैसे, फाइव एक्स प्लस फोर, ये तो हो गई हरी की एज चार साल बाद, divide by seven x plus four, ये हो गई हैरी की एज चार साल बाद। अब इनकी जो रेशो है, रेशो को आपने इस तरह से लिख देना है थ्री डिवाइड बाय फोर, ठीक है। रेशो को डिवीजन के लिए यूज करना है, फर्स्ट रेशो को एज को लेट करने के लिए यूज करना है आपने, ठीक है। बात समझ आई, इस तरह से क्वेश्चन बनेगी। दोबारा समझते एक बार, हरी की एज को फाइव इंटू एक्स लगा के लेट करना है, हैरी की एज को सेवन इंटू एक्स लगा के लेट करना है। फिर जो कंडीशन है हमारी four, four years from now, चार साल बाद, तो उसके लिए हमने फाइव एक्स प्लस फोर कर दिया और सेवन एक्स प्लस फोर कर दिया। अब इनको डिवाइड क्यों किया है, क्योंकि सेकंड भी रेशियो हमें गिवन है, इसलिए हमने इस तरह से इक्वेशन को बनाया। आगे हमें सेम वही काम करना है जो पहले हम क्वेश्चंस में कर रहे हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो यहां से आप थ्री की मल्टीप्लाई तो करेंगे इनके साथ, ठीक है, पहले किसी की भी कर सकते हो आप, इसकी इनके साथ कर लो या इसकी मल्टीप्लाई इधर, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। तो यहां पे हम देखते हैं three multiply seven x plus four, ये आ जाएगा इज इक्वल टू, इसकी मल्टीप्लाई इधर कर देनी है आपने, four multiply five x plus four, ठीक है। अब इसको हम यहां करते हैं आगे, तो थ्री की मल्टीप्लाई सेवन से और फोर से करेंगे तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन एक्स, थ्री की मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो थ्री फोर जा ट्वेल्व इज इक्वल टू फाइव की मल्टीप्लाई फोर से फोर फाइव जा ट्वेंटी एक्स प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है। तो ये हमारी इक्वेशन बन गई है। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं, हम जो है एक्स वाली स्टेटमेंट को एक तरफ ले आएंगे लेफ्ट हैंड साइड में। तो यहां पर हम देखते हैं ट्वेंटी वन एक्स पहले से है, ट्वेंटी एक्स इधर प्लस का इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो minus twenty x is equal to sixteen, क्योंकि ट्वेंटी एक्स तो लेफ्ट में लेके गए, तो यहां पे क्या बचेगा हमारे पास राइट में प्लस सिक्सटीन। तो यहां से प्लस ट्वेल्व जो है लेफ्ट से वो राइट में जब शिफ्ट करेंगे तो माइनस ट्वेल्व, तो यह आ जाएगा x is equal to four, ठीक है। तो फर्स्ट हमने एज जो लेट की थी वो थी फाइव एक्स, एक्स की वैल्यू हमें पता चल चुकी है, तो हम यहां पे लिखेंगे present age of first student person कौन था, हरि। तो एज ऑफ हरि क्या हो जाएगी, फाइव इंटू एक्स की वैल्यू है फोर, तो ये हो जाएगी ट्वेंटी ईयर्स, ठीक है। सेम वे में हम निकालेंगे सेकंड, सेकंड थी हैरी, तो present age of Harry, Harry की प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी, seven into x, seven multiply four, seven four जो ट्वेंटी एट ईयर्स, ठीक है। इस तरह से आपने कंप्लीट करना है सिक्स क्वेश्चन को। नेक्स्ट करते हैं सेवेंथ की स्टेटमेंट में देखें आप, the denominator of a rational number is greater than its numerator by eight. इसका मतलब क्या है कि कोई रैशनल नंबर जो है, अब रैशनल नंबर में दो चीजें होती हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर। जो उसका डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर से आठ ज्यादा है। अगर हम न्यूमरेटर को लेट करते हैं x, तो डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा, x प्लस एट। ठीक है, बात समझ आई, इस तरह से है। If the numerator is increased by seventeen and the denominator is decreased by one, numerator में अगर 17 प्लस कर दिया जाए और डिनोमिनेटर में 1 माइनस, तो जो नंबर आता है वो आता है थ्री बाई टू। तो इस कंडीशन का हम यूज करके क्या निकालेंगे, फाइंड द रैशनल नंबर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लेट सॉल्यूशन लिखते हैं पहले यहाँ पे, solution is let the numerator, numerator हम मान लेते हैं x, तो डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा, denominator is equal to x plus eight. ठीक है, तो ये रिलेशन हमारी फर्स्ट लाइन से क्लियर है। अगर न्यूमरेटर x है तो डिनोमिनेटर उससे 8 ज्यादा है, तो इसलिए हमने लिया x प्लस एट। अब जो कंडीशंस हमें दे रखी है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो उसको हम फॉलो करेंगे। अकॉर्डिंग टू कंडीशन या अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले तो हम लिख लेते हैं रैशनल नंबर, वो कैसे बनेगा, न्यूमरेटर ऊपर आता है, डिनोमिनेटर आता है नीचे। अब न्यूमरेटर में क्या करना है, इंक्रीज्ड का मतलब होता है प्लस करना है 17, तो यहां पे हम प्लस कर देते हैं 17, और डिनोमिनेटर में क्या करना है, डिक्रीज्ड बाय 1, तो इसको minus one is equal to, तो नंबर हमें क्या मिलता है थ्री बाय टू। अब यहां पे कुछ सॉल्व हो रहा है तो पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, फिर आगे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये आ जाएगा x plus seventeen is equal to three by two, ये तो है ही है। यहां पे x है, एट माइनस वन कितना हो जाएगा, इसको थोड़ा क्लियर लिखते हैं, x प्लस सेवन। अब हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, थ्री की पहले इधर क्रॉस करते हैं, थ्री की किस किस से होगी, x प्लस सेवन से, तो यहां लिखते हैं three multiply x plus seven is equal to two की मल्टीप्लाई ऊपर इधर two multiply x plus seventeen. ठीक है, तो यहां से हमने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दी। थ्री की मल्टीप्लाई एक्स से three x plus three seven जा ट्वेंटी वन, दोनों के साथ होगी अंदर। बहुत से बच्चे यहाँ पे सिर्फ एक्स से करके और छोड़ देते हैं, ऐसा गलत है। आपने मल्टीप्लाई जो करनी है वो दोनों के साथ ही करनी है। टू की मल्टीप्लाई करते हैं एक्स के साथ, तो ये आ जाएगा टू एक्स प्लस टू की मल्टीप्लाई सेवनटीन के साथ अगर आप करेंगे तो कितना आ जाएगा, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर। अब एक्स वाली स्टेटमेंट को एक तरफ हम करेंगे, यहाँ पे थ्री एक्स, टू एक्स इधर आएगा तो minus two x is equal to thirty four minus, plus वाली स्टेटमेंट इधर जाएगी तो माइनस ट्वेंटी वन। अब three x minus x, x is equal to minus करेंगे four minus one three, three minus तो थर्टीन आ गया। अब ये एक्स किसको लेट किया था हमने, न्यूमरेटर को, तो न्यूमरेटर हमारा Numerator is equal to thirteen तो डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा? Is equal to thirteen plus eight क्योंकि एट ज़्यादा था तो ये आ जाएगा ट्वेंटी वन तो रैशनल नंबर क्या हो जाएगा? Rational number is equal to thirteen by twenty one ठीक है? तो प्यारे बच्चों, ये थी आपकी एक्सरसाइज 2.6 ऐसे ही और नए नए वीडियोस आपके पास आते रहेंगे मैथ्स के। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।